नमस्कार साथियों, मैं Anukool Dwivedi ASHA ICS के YouTube channel Asha ICS virtual academy पे एक बार फिर से आप सभी का धमाकेदार स्वागत करता हूं। साथियों, हम पढ़ रहे हैं फिलहाल भारत का संवैधानिक विकास और भारत के संवैधानिक विकास के क्रम में हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है भारत शासन अधिनियम 1858। भारत शासन अधिनियम एक ऐसा अधिनियम जो कई मायनों में अपने पहले के अधिनियमों से और अपने बाद के अधिनियमों से ज़्यादा विशिष्ट है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पिछले वीडियो में हमने देखा इस अधिनियम के प्रावधानों के निर्माण की पृष्ठभूमि, यानी वो कारण जो प्रभावी रहे इस अधिनियम के प्रावधानों के निर्माण में। <clears throat> क्षमा चाहूंगा। और इस वीडियो में हम देख रहे हैं पर्टिकुलर इस पूरे के पूरे अधिनियम के प्रावधानों को। अब प्रावधान वो जो संबंधित है पूर्ण रूपेण कारणों से। कारण कौन सा? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और ब्रिटेन के आम चुनाव। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वो सबसे महत्वपूर्ण घटना या एकमात्र महत्वपूर्ण घटना जो प्रभावी रही इस अधिनियम के प्रावधानों के निर्माण पर, जिसने पोल खोल दी सौ साल से भी ज्यादा शासन कर रही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, कि भारत में उसके शासन के परिणाम के रूप में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जहां एक ऐसा तूफान था जो अंग्रेजी साम्राज्य को, अंग्रेजी हुकूमत को या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को भारत से उखाड़ फेंकने पे आमादा थी। तो जरूरत था, अभी जरूरत थी कुछ ऐसे प्रावधानों की, एक ऐसे रूल रेगुलेशन की, एक ऐसे अधिनियम की जो भारतीयों में कुछ मायने तक संतोष स्थापित कर सके। सबसे पहली आवश्यकता थी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसने संपूर्ण भारतीय जनमानस में जिससे असंतुष्ट था, सबसे पहले उस कंपनी को हटाने की भारत से। तो सबसे पहला प्रावधान जो इस अधिनियम का बना, कंपनी की शक्ति का स्थानांतरण। देखिए, सारे के सारे जो प्रावधान हैं एक दूसरे से डीपली कनेक्टेड है। स्थानांतरण और यहां पर मैं आपको बताऊं कि कंपनी भारत में जो शासन कर रही थी, भारत का पूरा शासन देख रही थी। अगर हम देखें तो अठारह सौ अट्ठावन की का, का जो अधिनियम है, इसका पहला ही प्रावधान था कि कंपनी की सारी शक्तियां अब ब्रिटिश क्राउन यानी ब्रिटिश पार्लियामेंट को स्थानांतरित कर दी जाती हैं। यानी भारत के संबंध में कंपनी के पास अब कोई भी शक्ति नहीं रह गई। कंपनी भारत में शून्य प्राय हो गई, इसके अधिकार शून्य प्राय हो गए, कंपनी का अस्तित्व मृत प्राय हो गया, यानी लगभग खत्म सा हो गया। तो ये पहला प्रावधान बना। अब दूसरा प्रावधान इससे ठीक रिलेटेड कि भाई कंपनी खत्म हो गई तो कंपनी को संचालित और नियंत्रित करने वाली जो संस्थाएं थीं, जो दो संस्थाएं थीं, बोर्ड ऑफ कंट्रोल कंट्रोल और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की समाप्ति की समाप्ति। देखिए, बोर्ड ऑफ कंट्रोल और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ये जो दो संस्थाएं थीं इसको समाप्त कर दिया गया, क्योंकि जब कंपनी ही नहीं है तो उसे संचालित और नियंत्रित करने वाली संस्थाओं का क्या औचित्य। तो जब औचित्य विहीन अप्रासंगिक संस्थाओं को क्या किया गया कि बिल्कुल खत्म ही कर दिया गया। दूसरी चीज, इसका प्रभाव यह हुआ कि भारत के संबंध में जो द्वैध शासन, डुअल गवर्नेंस की स्थिति बनी हुई थी वो भी खत्म हो गई। और भाई साहब, अगर भारत को संचा भारत में शासन संचालन वाली संस्थाएं और नियंत्रण वाली संस्थाएं समाप्त हो गईं तो कोई एक ऐसी प्रतिनिधि और जिम्मेदार संस्था चाहिए, एक ऐसा प्रतिनिधि या जिम्मेदार पद चाहिए जो भारत के संबंध में सारे नियम भारत के शासन को चला सके। तो इसके लिए एक नए पद को प्रतिनिधि बनाया गया, वो था भारत सचिव। भारत सचिव। अब भाई साहब, ये भारत सचिव कौन है? भारत सचिव जो है ये ब्रिटिश पार्लियामेंट या ब्रिटिश मंत्रिपरिषद का ही सदस्य होना अनिवार्य है। वही क्या बनेगा, उसको भारत के संबंध में जानकारियां दी जाएंगी। और दूसरी चीज क्या निश्चित की गई कि भारत सचिव की सहायता के लिए एक संस्था का प्रावधान किया गया जिसका नाम था भारत परिषद। भारत परिषद। अब ये भारत परिषद जो है भारत सचिव के अधीन कार्य करेगी, भारत सचिव के सहायक संस्था के रूप में कार्य करेगी, जिसमें पंद्रह सदस्य होंगे। कितने सदस्य होंगे? पंद्रह अब ये जो पंद्रह सदस्य हैं ये सारा का सारा क्या करेंगे, भारत सचिव के कार्य में सहायता करेंगे। भारत के संबंध में जो भी जिम्मेदारियां भारत सचिव निर्वहन करेगा उन जिम्मेदारियों के निर्वहन में सहायक कौन कौन होंगे? भारत परिषद के सदस्य, काउंसिल ऑफ इंडिया के सदस्य। अब ये सदस्य पंद्रह में से जो आठ हैं इनका चयन क्राउन करेगा, क्राउन करेगा और सात का चयन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करेगा। या ये कहें कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में ही में से ही सात सदस्य जो हैं वो इस संस्था में शामिल होंगे। ठीक है, लेकिन ये सुनिश्चित किया गया कि इनमें से नौ सदस्य, किनमें से? पंद्रह में से में से नौ सदस्य अनिवार्यतः ऐसे होने चाहिए जो कम से कम दस वर्ष तक भारत में सेवा दे चुके हों, जो दस वर्ष तक कम से कम भारत में सेवा दे चुके हों और भारत से सेवानिवृत्त हुए उन्हें दस वर्ष से ज्यादा की अवधि बीती हुई नहीं होनी चाहिए। यानी अगर दस वर्ष से ज्यादा समय हो गया है भारत छोड़े तब वो इसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। इन नौ में नौ सदस्य ऐसे होने चाहिए जो भारत में कम से कम दस वर्ष की सेवा दिए हों और भारत छोड़े हुए उन्हें दस वर्ष से अधिक का समय बीता हुआ नहीं होना चाहिए। यह प्रावधान हुआ। ठीक है, चलिए अब इसके बाद देखते हैं कि जो भी भारत परिषद के जो सदस्य थे इनको हटाने की जब बात आती थी, इनको पदच्युत करने की बात जब आती थी, तो मैं आपको बता दूं वो सचिव, वो अधिकार स्वयं भारत सचिव को भी नहीं था। तो वो अधिकार किसको था? वो अधिकार डायरेक्ट क्राउन को भी नहीं था। अगर ये अपने पद पर सदाचार नहीं करते हुए पाए जाते हैं तो ऐसी अवस्था में इनको पद से हटाने के लिए एक बिल ब्रिटेन की किसी पार्लियामेंट की किसी भी एक सभा में लाया जाए, लोअर या हाई, और फिर दोनों में पारित होने के बाद दोनों की तरफ से अनुशंसा की जाएगी क्राउन से, और फिर क्राउन इस पद से किसी भी सदस्य को पदच्युत कर सकता है। हाँ, ये जरूर है कि इनके संबंध में कोई भी निर्णायक मत देने का अधिकार भारत सचिव के पास था। भारत सचिव चाहता तो इनके द्वारा पारित किए गए किसी भी विधान के विपक्ष में मत दे सकता था और ऐसी अवस्था में जो भारत सचिव है उसी का मत सर्वमान्य माना जाता। लेकिन दो ऐसे क्षेत्र थे जहां पर भारत सचिव भारत परिषद के परामर्श के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता था। वो कौन-कौन से थे? देखिए, एक था आर्थिक क्षेत्र, आर्थिक मामले, और एक था अखिल भारतीय सेवा संबंधी मामले। तो भाई साहब ये दो ऐसे क्षेत्र थे, एक आर्थिक मामलों पर और एक अखिल भारतीय सेवा से संबंधित जो भी मामले थे, इन दो मामलों पर भारत सचिव भारत परिषद के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता था। मतलब भारत परिषद अगर इन दो मामलों पर कोई भी निर्णय देती है तो भारत सचिव उसको मानने के लिए बाध्य है। बात आई समझ में आता? चलिए आगे का देखते हैं। आगे का देखने के लिए हमें ऊपर का मिटकाना पड़ेगा। अब इसके पश्चात जो अगला नियम आपको बताया जाएगा वो है, देखिए अगला प्रावधान पांचवा नंबर, गृह सरकार, गृह शासन की व्यवस्था। अब भैया भारत के संबंध में गृह शासन कौन है? तो देखिए हमने अभी तक जो भी देखा कि भारत जिस प्रकार से ब्रिटेन में एक भारत सचिव और उसकी पंद्रह सदस्यीय परिषद की स्थापना की गई, तो ये दोनों मिलकर के क्या मानी जाएंगी? गृह सरकार यानी गृह शासन यानी होम गवर्नमेंट मानी जाएंगी। भारत के संबंध में सारे निर्णय लेने का और उनको लागू करने का मूल अधिकार जो है वो भारत शासन गृह, भारत के गृह शासन के हाथ में होगा और भारत के गृह शासन का निर्माण भारत सचिव और उसकी परिषद से मिलकर होता है। क्योंकि जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे, पॉलिटी कॉन्स्टिट्यूशन की बात मैं नहीं कर रहा, जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको बार-बार भारत शासन, भारत शासन, भारत शासन ये शब्द सुनने को मिलता ही रहेगा। यही वो महत्वपूर्ण निर्णायक संस्था थी जिसने बाद में भारत में जितने भी जो Voiceroy आए सभी का चयन इन्हीं के द्वारा किया गया। और तो और भारत के जो Governor general हैं उनको गृह शासन के अधीन कार्य करने के लिए भी बाध्य किया गया। बात पे गौर फरमाइएगा, वो किसके अधीन कार्य करेंगे? भारत के Governor general भारत शासन के अधीन कार्य करने के लिए बाध्य किया गया, यानी वो इनके निर्णयों के विरुद्ध शक्ति शून्य माने जाएंगे, वो इनके विरुद्ध आवाज नहीं उठा सकते हैं। Is it clear? फिर इसके बाद देखिए अगला छठवां नंबर, Governor general अब क्राउन का प्रतिनिधि होगा, क्राउन का प्रतिनिधि होगा। भाई साहब, भारत का जो Governor general है वो क्या होगा? भारत में क्राउन का प्रतिनिधि माना जाएगा, ठीक है, और इसे कहा जाएगा Voiceroy. Voiceroy क्या कहा जाएगा इसे? Voiceroy कहा जाएगा। और ये भारत में क्राउन के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करेगा। ब्रिटेन के जो महाराज होंगे या महारानी होंगी उनकी प्रतिनिधि के रूप में भारत में ये अपने दायित्वों का, अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन करेगा आने वाले समय में। यानी जो भी Governor general हैं, अब Governor general नहीं माने जाएंगे, बल्कि उन्हें क्या माना जाएगा? Voiceroy माना जाएगा। इस प्रकार देखा जाए तो भारत का जो पहला Voiceroy है Loard kenning बनता है, क्योंकि जिस समय यह अधिनियम पारित किया गया उस समय मतलब भारत में लॉर्ड डलहौजी के बाद जो गवर्नर जनरल बनकर आया 1856 में, वो था Loard kenning, ठीक है। और केनिंग जो है वो लगातार भारत का वाइस Governor general रहा और अंतिम Governor general रहा, और अंतिम Governor general के बाद भारत का पहला Voiceroy भी केनिंग ही रहा, ठीक है। तो ये चीज आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। जहां पहले वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का सर्वोच्च अधिकारी भारत में हुआ करता था, अंतिम अधिकारी था, वहीं वो ब्रिटेन की क्राउन का पहला प्रतिनिधि, भारत में प्रतिनिधि अधिकारी भी नियुक्त हुआ, यानी Voiceroy नियुक्त हुआ। इस चीज को बिल्कुल ध्यान रखेंगे। इसके अलावा देखा जाए तो जो महत्वपूर्ण एक प्रावधान था कि कंपनी की सेनाएं, कंपनी की सेना अब क्राउन की सेवा देंगी, ठीक है। अब जो है कंपनी की सेना किसकी सेना मानी जाएगी? क्राउन की सेवा मानी जाएगी, और क्राउन की, क्राउन की सेना मानी जाएगी, और वो जो भी सेवा देंगी अब वो क्राउन के नाम से से, सेवा देंगी, चाहे वो थल सेना हो चाहे वो जल सेना हो। हर क्षेत्र में जो कंपनी की शक्ति है अब किसके नाम से हो गई? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से हो गई, ए माफ कीजिएगा क्राउन के नाम से हो गई। तो साथियों ये था भारत के संवैधानिक विकास के क्रम अठारह से संबंधित जो भी प्रावधान थे वो यहाँ आपके सामने मैंने प्रस्तुत किए हैं। निश्चित तौर पे मैं समझता हूँ आपको बातें समझ में आ गई होंगी, नहीं आई होंगी तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। किसी भी पॉइंट पर अगर आपको और ज़्यादा समझाइश देने की आवश्यकता है तो वो दी जाएगी। इसके संबंध में और कोई ज्ञान अगर आपके पास हो तो प्लीज़ उसे ज़रूर कमेंट करके शेयर कीजिएगा ताकि वो साझा हो सके और हम सबके ज्ञान में वृद्धि हो। चलिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, वीडियो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।